बहुत ही खूबसूरत रिटर्न के साथ आज हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, जहां आप देखेंगे इस कंपनी के जो टू इयर्स के रिटर्न रहे हैं वो आसपास आपके 310% के रहे हैं। साथ ही वन ईयर्स की बात करेंगे तो 149% और थ्री इयर्स में 64% का रिटर्न दिया है इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को। तो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न भी देखने को मिला है। साथ ही साथ इसके अगर हम लोग वैल्यूएशन पे नज़र डालें तो डिविडेंड यील्ड जो है वो जीरो, that means company किसी भी तरह की कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कर रही है। साथ ही इनके जो ईपीएस है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जो है 54.25। इंडस्ट्री पीई और स्टॉक पीई में कंपेयर करें तो कहीं ना कहीं ये शेयर जो है आपको वो अंडर वैल्यूड प्राइस पे मिलने वाला एक शेयर है। बाकी बने रहिए वीडियो में आखिरी तक, क्योंकि आज के कंपनी के बारे में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं, साथ ही साथ उसके फंडामेंटल, टेक्निकल और चार्ट के ऊपर भी हम लोग नज़र डालेंगे। बाकी अगर आपको और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज की जो कंपनी है वो है dynamatic technologies लिमिटेड, जो कि आपके हाईली इंजीनियर्ड प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं for automotive, hydraulic and aerospace industries. साथ ही साथ जो इनके स्ट्रॉन्ग are N D team है, जिसके वजह से ये आपके मैन्युफैक्चरिंग जो कैपेबिलिटीज़ हैं इनके और ज़्यादा बेहतरीन होते जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और इसी यही एक वजह है कि इन्होंने मार्केट में अपने काफ़ी बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड रखे हुए हैं। साथ ही साथ ये आपके one of the world's largest manufacturer के तौर पे काम कर रहे हैं इनटू hydraulic गियर पंप्स, और ये लीडर भी रहे हैं पिछले 45 इयर्स से इनटू द सेम. साथ ही 75% जो इनका मार्केट शेयर है वो इंडियन ऑर्गेनाइज्ड ट्रैक्टर मार्केट से आता है, और ये आपको हर एक ओईएम के लिए सप्लाई करते हुए नजर आते हैं इन इंडिया। साथ ही साथ ये लीडर रहे हैं आपके इंडियन प्राइवेट सेक्टर के, जहां पे यूके में भी ये आपको मैन्युफैक्चर करते हुए नजर आते हैं high precision air frame structure and aerospace component. तो आपके ये दो अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनाते हुए नजर आते हैं और ये मैन्युफैक्चर करते हैं आपके यूके में भी और इंडिया में भी। साथ ही साथ ये ग्लोबल aerospace ओईएम्स के तौर पे आपको काम करते हुए, सॉरी, ग्लोबल आपके सप्लायर के तौर पे आपको काम करते हुए नजर आ रहे हैं aerospace के लिए, जहां पे ये वेरियस ओईएम्स को प्रोवाइड करते हैं अपने प्रोडक्ट्स जैसे कि Airbus, Boeing, Bell Helicopters and HAL. साथ ही साथ ये मैन्युफैक्चर करते हैं आपके high precision complex metallurgical ferrous casting, और आपके साथ ही साथ ये आपके वेरियस कंपोनेंट भी प्रोवाइड कर रहे हैं आपके अलग-अलग जितने भी ये रिक्वायरमेंट है उसके बेसिस पे। साथ ही साथ जो इनके लोकेशनल एडवांटेज की बात करेंगे तो ये वर्ल्ड क्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं इनके पास इंडिया, यूके और जर्मनी में, जहां से ये आपके जितने भी लोकल कस्टमर्स हैं या लोकल जो डिलीवरीज है जहां पे ये सप्लाई कर सके लोकल बेसिस पे, उसके ऊपर इन्होंने फोकस किया हुआ और आपको अलग-अलग कंट्रीज़ में इनके प्रेजेंस देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे बात करें तो ये आपके owns one of the most advanced furious foundries in Europe और यहाँ से ये आपको मैन्युफैक्चर करते हुए नजर आते हैं हाईली इंट्रिकेट कास्टिंग। साथ ही साथ नाइन फैसिलिटीज़ इनके ग्लोबल बेसिस पे अवेलेबल है, जो आपके बैंगलोर एंड कोयम्बटूर, यूके की बात करें तो स्वीडन एंड ब्रिस्टल और जर्मनी में भी आपको इनके कुछ फैसिलिटीज़ नज़र आएंगे। साथ ही साथ अभी इनके पास 21 पेटेंट्स अवेलेबल है for various product in India और इंटरनेशनल बेसिस दोनों पर ही। साथ ही साथ इनके अगर हम लोग ब्लू चिप कस्टमर की बात करें तो यहाँ पर आपको ऑटोमोटिव में कुछ क्लाइंट्स नज़र आएंगे, जो कस्टमर्स नज़र आएंगे। हाइड्रोलिक्स की बात करें या aerospace की बात करें तो हर एक में आपको अलग-अलग कस्टमर्स नज़र आ रहे हैं। जैसे कि ऑटोमोटिव में आपके BMW हैं, फिर उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे हाइड्रोलिक्स की बात करें तो क्यूमेंस, स्कॉट, साथ ही aerospace की बात करें एयरबस हो गए, जो हमने ऑलरेडी पिछले स्लाइड में भी हमने डिस्कस किया ही है। साथ ही इनके around four out of nine directors are independent और हाईली क्वालिफाइड बोर्ड और मैनेजमेंट टीम है इनकी। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ आपके जो aerospace की जो हम लोग बात कर रहे थे तो उनमें भी आपको 28% के आसपास का जो रेवेन्यू है वो नाइन मंथ के अगर हम लोग राउंड फिगर में देखना चाहें तो उनमें 28% का जो परसेंट जो शेयर रहा है वो रेवेन्यू का आपके एयर aerospace के तरफ से रहा है। हाइड्रोलिक्स की बात करेंगे तो 33% और ऑटोमोटिव की बात करते हैं तो यहाँ पर 39% के आसपास का रहा है। बाकी आपने कस्टमर्स के नाम देखे ही हैं और किस तरीके से क्या-क्या प्रोडक्ट आपको aerospace के लिए बनाते हुए नजर आ रहे हैं वो भी आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे कि विंग्स, उसके साथ ही साथ आप विंग फ्लैप्स हो गए, मेजर एयर फ्रेम है, रैंप स्ट्रक्चर असेंबली, तो आपको नंबर्स और वेरियस नंबर्स ऑफ आपके प्रोडक्ट बनाते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ इसके आप क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर नज़र डालते हैं तो ये आपको लगातार गिरावट देखने को मिलेंगे, बट इस क्वार्टर में अगर हम लोग देखें तो इस क्वार्टर में थोड़ी सी एक आपको सुधार होती हुई नजर आई है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, जहां इन्होंने 304 करोड़ के आसपास का सेल्स जनरेट किया था, वहीं आपको इस क्वार्टर 308 करोड़ के आसपास जनरेट करते हुए नजर आए हैं। जबकि इनके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसमें भी आपको गिरावट देखने को मिली थी, उसके बाद इसमें सुधार है 43 करोड़ के आसपास और नेट प्रॉफिट में भी एक आपको अच्छा खासा सुधार देखने को मिला है। तो ओवरऑल जो क्वार्टरली बेसिस के नंबर्स रहे हैं वो इस क्वार्टर आपको सुधरते हुए दिखे हैं। साथ ही साथ ईयरली बेसिस की बात करें तो दो साल से इनके नंबर्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आपको नज़र आ रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं 1230 करोड़ से ये 1118 करोड़ के आसपास का इनका सेल्स जनरेट हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिलेंगे और नेट प्रॉफिट में भी। तो इनके ईयर ऑन ईयर जो नंबर्स रहे हैं वो आपको उतने अच्छे देखने को नहीं मिले, क्योंकि आपको हर एक पैरामीटर में गिरावट ही देखने को नजर आए हैं।
साथ ही साथ इनके sales and profit growth percentage की बात करें तो जहां इनके प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज में आपको बढ़ोतरी देखने को मिले हैं इस एक साल में, वहीं सेल्स ग्रोथ परसेंटेज में आपको गिरावट और ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। साथ ही इनके आर ओ ई और R O C E percentage लगातार आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं पिछले तीन साल के बाद। पर यहाँ पे आप देखेंगे अभी भी इनके जो नंबर्स हैं वो काफ़ी बेहतरीन नहीं है, अभी भी आप कह सकते हैं कि ठीक ठाक से ही इनके R O E and R O C E percentage रहे हैं। साथ ही इनके पास जो कैश अवेलेबल है वो है 25.51 करोड़ के आसपास, लेकिन इससे ज़्यादा इनके ऊपर डेट नज़र आएगा जो कि है 475.12 करोड़ के आसपास। तो बहुत ज़्यादा इनके ऊपर डेट है, लेकिन इनके पास जो कैश अवेलेबल है वो बहुत ही मिनिमम नंबर में नज़र आएंगे इन कंपैरिजन टू डेट। साथ ही साथ इनके जो शेयर होल्डिंग स्ट्रक्चर है उस पर भी नज़र डालेंगे, जहां पे आप देखेंगे मोस्ट ऑफ the holdings जो है वो प्रमोटर्स के पास अराउंड 45% के आसपास नज़र आ रहे हैं। एफ I S की बात करें तो 11% के आसपास, डी I S के पास 7% और अदर्स की बात करेंगे तो 35.2% के लगभग नजर आएंगे। अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड की बात करें तो 2.3% के आसपास रहे हैं। और आप यहाँ पे अगर वैसे देखते हैं, आप हर एक क्वार्टर वाइज अगर नज़र डालना चाहते हैं तो प्रमोटर्स के जो होल्डिंग रहे हैं वो आपको सितंबर में गिरते हुए नजर आए, उसके बाद कंसिस्टेंसी नजर आएगी। एफ I S की बात करें तो एफ I S के भी नंबर्स आपको गिरते हुए नजर आए हैं आफ्टर जून 21। डी I S में भी आपको एक गिरावट देखने को मिले हैं। यहाँ आपके जो अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड है उनमें आपको बढ़ोतरी नजर आएंगे। उसके साथ ही साथ जो अदर्स कैटेगरी है उनमें आपको लगातार वैसे ही छुटपुट सी चेंजेस नजर आएगी। की इन्वेस्टर्स की बात करें जो यहाँ इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं वो आपके सामने है, जैसे कि H D F C mutual fund है, सामेना कैपिटल है, उसके साथ मुकुल अग्रवाल एंड ग्रुप, उसके साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पे रोहिणी। तो काफ़ी सारे आपके यहाँ पे इन्वेस्टर्स अवेलेबल हैं जिनके आप डिटेल्स देख सकते हैं। I hope यहाँ तक आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। बाकी अगर आपको स्टिल कोई डाउट है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो I think यहाँ तक हमने जो वीडियो में देखा है उससे यही समझ आ रहा है कि इसके जो नंबर्स निकल के आ रहे हैं वो उतने बेहतरीन नहीं है, बट उसके बावजूद भी जो रिटर्न रहे हैं वो आपको काफ़ी बेहतरीन दिए हैं इस कंपनी ने। जबकि कंपनी के अगर हम लोग बिजनेस पोर्टफोलियो की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग इनके बिजनेस पोर्टफोलियो और काफ़ी बेहतरीन ये अपने बिजनेस में कर रहे हैं, बट उसके बावजूद भी इनके जो नंबर्स रहे हैं उनमें आपको गिरावट देखने को मिले हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये आपको aerospace के लिए प्रोडक्ट बनाते हुए नजर आ रहे थे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी आप कह सकते हैं कि ड्यू टू कोविड आपको इस पे भी इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आया, क्योंकि जो aerospace के जितने भी काम रहे थे वो आपको ऑलमोस्ट थोड़े से कम होते हुए नजर आए। हर एक चीज़ में आपको गिरावट देखने को मिली है, चीज़ें थमती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपकी जिस तरीके के ये कंपोनेंट बना रहे हैं तो उनमें भी आप कह सकते हैं कि इनके जो रिक्वायरमेंट्स थे, जो डिमांड्स थे वो कम होते हुए दिखे और जिसके वजह से भी इनके सेल्स के जो नंबर्स हैं उनमें आपको गिरावट देखने को मिली है। बाकी अगर आपको और भी कोई रीज़न इसके पीछे का पता चलता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हमारे और भी जो व्यूअर्स हैं उनके लिए ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। यहाँ हम लोग अब बात करते हैं इसके चार्ट के ऊपर, जहाँ पर आपको एक अच्छी खासी रैली भी देखने को मिली है और उसके बाद आपको एक सीधा सीधा आप कह सकते हैं कि डाउनफॉल भी देखने को मिला है आपके शेयर में। आफ्टर अक्टूबर की अगर हम लोग बात करें तो ये लगातार आपको गिरते हुए नजर आए हैं टिल मार्च अप्रैल से थोड़े बहुत इसमें आपको एक अपमूव देखने को मिल रहे हैं। और अगर हम लोग करंट प्राइस की बात करें तो करंटली आपको ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है ट्वेंटी फोर सिक्सटी नाइन के प्राइस के आसपास। उसके साथ ही साथ आप अभी फिलहाल देखेंगे ये आपको वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर अगर हम लोग जहां बात करें तो अपने हर एक जो वीकली ईएमए है उसके ऊपर सस्टेन करता हुआ नजर आ रहा है। बट ये हम बड़े टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं, बट अगर हमको इन्वेस्टमेंट के पर्पज से जाना है तो थोड़ा हम लोग छोटे टाइम फ्रेम पे भी नज़र डालते हैं। वन डे के टाइम फ्रेम पे बात करें तो यहाँ पर भी आपको हर एक अपने जितने भी डे ईएमए हैं उसके ऊपर सस्टेन करते हुए नजर आ रहे हैं, बट इनमें आपको तीन चार दिनों से प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे रही है। तो हो सकता है थोड़ी सी और इसमें प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे। आपकी जो एमएसीडी पे भी आप नज़र डालते हैं तो ऑलरेडी इसमें आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आपको इंडिकेट करता हुआ नजर आ रहा है। और साथ ही साथ इनके आरएसआई के ऊपर नजर डालते हैं तो सिक्सटी पॉइंट सेवन वन के आसपास है, तो थोड़ा सा आपको ये कूल ऑफ होता हुआ और नजर आ सकता है। उसके बाद आपको इसमें एक अपमूव देखने को मिलेगा। चाहे आप तो यहाँ पर आपके लिए जो प्राइस निकल के आ रहा है जिस तरीके से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के पा, पास आपको ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, तो उसी तरीके से अगर अभी हम लोग देखते हैं सॉरी ट्वेंटी फोर हंड्रेड के आसपास, तो आप अगर नज़र बनाए रखते हैं ट्वेंटी टू हंड्रेड के आसपास अगर ये शेयर आपको मिल जाए तो वेल एंड गुड है। उसके साथ ही आपको इसमें अपमूव देखने को मिल सकता है थ्री थाउजेंड के प्राइस तक। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो ये आपको थर्टी फाइव हंड्रेड तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है। तो इसके टारगेट के लिए अगर हम लोग बात करें तो थ्री थाउजेंड, उसके बाद थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास। तो जिस तरीके से अगर आपको इसमें चीज़ें अच्छी लगी है या फिर आपको लगता है कि आपको इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए जाना चाहिए तो अपने एक बार फिनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कनेक्ट करें, साथ ही थोड़ा और रिसर्च करें इसके ऊपर, थोड़ा और एनालिसिस करें, उसके बाद आप चाहें तो इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए जा सकते हैं। बाकी आज के वीडियो में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। स्टिल अगर आपको कोई डाउट है आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.